Bowled, LBW, stump out, run out, ये सभी वो कुछ आम टर्म्स हैं जिसके चलते एक प्लेयर को CRICKET के खेल में आउट दिया जाता है। लेकिन इसके अलावा कुछ ऐसे अजीब और विवादित तरीके भी हैं जिसके चलते एक बल्लेबाज को आउट करार दिया जाता है CRICKET के खेल में। पिछले महीने ICC world cup में हमने देखा था कि श्रीलंका की टीम के बल्लेबाज एंजेलो मैथ्यूज को बांग्लादेश की टीम ने टाइम आउट कंट्रोवर्सी के चलते आउट करार दे दिया था, जो कि इतिहास में पहली बार हुआ था CRICKET के। लेकिन अब बांग्लादेश की टीम को मुंह की खानी पड़ी है जब CRICKET के एक और ऐसे अजीब और विवादित तरीके से आज आउट दिया गया है बांग्लादेश के बल्लेबाज Mushfiqur Rahim को। उसी की तस्वीरें इस समय आप मेरे पीछे देख रहे हैं। ये मुकाबला चल रहा था बांग्लादेश और न्यूजीलैंड के बीच में, जो कि इस श्रृंखला का दूसरा TEST मुकाबला था। इस मुकाबले में बांग्लादेश की टीम की हालत इतनी ज्यादा खराब हो गई थी कि सिर्फ 150 के स्कोर तक पहुंचते पहुंचते बांग्लादेश ने पहली पारी में अपने 8 विकेट खो दिए थे। पहले टॉप 6 बल्लेबाजों में से सबसे टॉप के रन स्कोरर रहे Mushfiqur Rahim, जिन्होंने 35 रन बनाए। लेकिन मुकाबले के 41वें ओवर में Mushfiqur Rahim ने कुछ ऐसा कर दिया, जब गेंद उनकी तरफ आई, बल्ले से गेंद को खेल नहीं पाए और जब गेंद पीछे की ओर जा रही थी तो वो गेंद के ऊपर अपना हाथ लगा बैठे। और CRICKET के रूल्स कहते हैं कि ये आपने obstructing the field कर दिया है, जिसके चलते Mushfiqur Rahim को यहां पर आउट करार दिया गया। बांग्लादेश CRICKET के इतिहास में Mushfiqur Rahim पहले बल्लेबाज बने हैं जो कि obstructing the field के चलते आउट करार दिए गए हैं। अब अगर हम इस रूल के ऊपर नजर डाल लें, rule number 37.1 out obstructing the field, इसके अंदर आप देखिए 37.1.2 की इस लाइन को जहां लिखा हुआ है, in the act of receiving a ball delivered by the bowler, he willfully strikes the ball with the hand, not holding the bat. This will apply whether it's first strike or a second subsequent strike. The act of receiving the ball shall extend both to playing at the ball and to striking the ball more than once, defense of his wicket. तो अब यहां पर इसके बिल्कुल विपरीत हुआ, जहां पर उन्होंने गेंद बल्ले से तो लगी नहीं, सीधा अपना हाथ ही जाकर उन्होंने गेंद के पास कर दिया, जिस तरह से इस तस्वीर में आप यहां पर देख भी सकते हैं, जिसके चलते Mushfiqur Rahim को आज आउट करार दे दिया गया। बांग्लादेश CRICKET के इतिहास में पहली बार किसी भी बल्लेबाज को obstructing the field के चलते आउट करार दिया गया है। अब अगर हम यहां से नजर डालें कि भाई CRICKET के इतिहास में obstructing the field के चलते इससे पहले कौन से वो कुछ बड़े बड़े वाक्य हुए हैं, तो जी एक ये वाक्य हुआ था जहां पर Mohammad Hafeez obstructing the field के चलते साउथ अफ्रीका के सामने मुकाबला चल रहा था, वहां भी हाशिम अमला मौजूद थे जिनकी तरफ थ्रो जा रहा था, लेकिन गेंद जिस दिशा से जा रही थी विकेट्स के ऊपर वहीं पर मोहम्मद हफीज बीच में आ गए थे, जिसके चलते वहां पर उसके चलते उन्हें obstructing the field के कारण आउट दिया गया। कुछ ऐसा ही हुआ था अब से कुछ साल पहले ही, जहां पर इंग्लैंड और मुकाबला चल रहा था ऑस्ट्रेलिया के बीच में। स्टार्क ने यहां पर गेंद मारी, लेकिन बल्लेबाज वहां बीच में आ गए और वो क्रीज से बाहर भी खड़े थे, जो कि गेंद सीधा विकेट्स के ऊपर जा रही थी। ये भी obstructing the field का एक एग्जाम्पल है। और तीसरा अगर यहाँ देखा जाए, ये वाक्य काफी ज्यादा प्रसिद्ध है। इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला चल रहा था, पाकिस्तान CRICKET टीम के former chief selector Inzamam ul Haq यहाँ पर बैटिंग कर रहे थे।
वो भी बिल्कुल पहले वाले केस की तरह ही क्रीज से बाहर मौजूद थे, जहां पर सुरेश रैना ने पीछे से थ्रो किया था। थ्रो आकर लग जाता है इंजमाम उल हक के बल्ले पर और जो बाद में जाकर विकेट पर भी लग सकता था। इसी के चलते obstructing the field के कारण इन्हें यहां पर आउट दिया गया था। तो ये कुछ फेमस इंसिडेंट्स रहे हैं। वैसे तो इसके अलावा बहुत हमने ऐसे इंसिडेंट्स देखे हैं जब obstructing the field के चलते प्लेयर को आउट करार दिया गया हो। आईपीएल में भी इसी प्रकार का एक इंसिडेंट हमें देखने को मिला था आपसे कुछ साल पहले। और इंटरनेशनल CRICKET के ये तीन फेमस लम्हे, लेकिन आज के बाद obstructing the field के किस्सों में ये एक लम्हा जरूर ऐड कर दिया जाएगा जहां Mushfiqur Rahim आज इस बड़े कारनामे के चलते आउट करार दिए गए हैं। फिलहाल आपका क्या कुछ है कहना Mushfiqur Rahim के इस obstructing the field incident के बारे में? दीजिएगा अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में और साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिएगा Sports Yaari के चैनल को। अभी के लिए हमें दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।